नमस्कार दोस्तो में डॉक्टर सुनील पार्टिदार आपका बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस YouTube चनल डॉक्टर पार्टिदार सोमेपतिक सेंटर भोपाल में दोस्तो आज हम बात करेंगे पाइल्स के बारे में और आज मैं आपको बताऊंगा कि पाइल्स में आपकी इसलिए यदि आपको इसे जड़ से खत्म करना है तो आपको कारणों को समझना पड़ेगा और वह कौन सी चीज़े हैं जो आपको नहीं घानी चाहिए या आपको समझना बहुत ही जरूरी है अगर इन बातों को आप अच्छे से समझ जाते हैं तो आप पूरी तरीके से इ विशान होते हैं और कुछ पेशन्ट तो मेरे पास ऐसे आते हैं जिनों ने इसके लिए सर्जरी तक करा लिए और साइद आप लोगों में से भी किसी ना किसी ने एक या दो बार ऑपरेशन करा भी लिया होगा दोस्तों मैं इसे काफी सारे पिशन्ट देखता हूँ जो एक या दो बार ऑपरेशन करा लेते हैं और फिर मेरे पास आते हैं हुमेपते ट्रिट्मेंट लेने हैं जब मैं उनकी डेटेल में उनसे पूछता हूँ तो बताते हैं कि सार हमने आपरेशन तो करा लिया है लेकिन इसके बावजूद हमको तकलीब जो है वो हो रही है क्योंकि दोस्तों वो कुछ गल्तिया बार बार करते हैं खान पान में जो उन्हें बदलाव करना चाहिए वो अब नहीं कर पाते हैं और ऐसी कुछ चीजे हैं जो कि उन्हें नहीं खाना चाहिए और वो लोग वही चीजे बार बार दोस्तों खाते रहते हैं और इसलिए उन्हें ये समस्या बार बार आ जाती है याद रखे दोस्तों ट्रीटिमेंट में आधा जो काम है वो आपी के हाथों में है और वो है हमारा खानपान और इसलिए आज इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको समझाने वाला हूँ कि वो ऐसी कौन सी चीजे हैं कि अगर आपको पाइल्स की तकलीफ है या फिर आप चाहत करते हैं उसको ब्रेक करने का काम हमारा करता है और ब्रेक करने के बाद उसमें जो पोशक तत्वे हैं जो आपके सरीर के लिए जरूरी होते हैं उनसे भी पोशक तत्वों को हमारा सरीर दोस्तों निकाल लेता है और बचे हुए जो पार्ट से उनको सरीर से बाहर निकाल दे अब जनरली क्या होता है कि इसमें 24 से 72 गन्टे का दोस्तों वक्त लगता है अब में Hert गडवन क्या होती है कि हम कुछ ऐसी चीज़े खा लेते हैं जिससे हमारे डाइजरेशन डीस्टर्ब हो या यू कहे कि स्लो होने लगता है और डाइजेशन का जो टाइम है जो की होना चाहिए 24 घंटे से लेकर ज्यादा ज्यादा 72 घंटे तक यह बढ़ने लगता है और इसलिए आपने देखा होगा कि कुछ-कुछ लोगों को दो-दो दिन तक पैखाना नहीं आता है या कुछ लो आपका जो मल है दोस्तो सकत होने लगेगा और सरीर क्या करेगा उसमें जो पानी का एबजोप्शन है वो बढ़ा देगा अब जरा इस बात को समझेए कि यदि आपकी लेटरिंग हार्ड हो गई है तो आपकी एनस की जगे है आपके लेटरिंग की जगे पर दोस्तो एक प् है और यहां की जो नसे है यदि उसकी उपर प्रेशर बन रहा है तो यह जो नसे है दोस्तों यह बाहर की तरफ खुलने लगेंगी जिसे हम एक्स्टरनल पाइल्स कहते हैं और यही नसे यदि अंदर की तरफ फूलने लगेंगी दोस्तों तो इसको हम इंटरनल पाइल्स कह बोच कुछ लोगों में हम देखने को मिलता है कि फिस्चुला की समस्या भी हमें देखने को मिलती है इसलिए हमें यह जब जरूरी है कि वहाइसी कौन को बढ़ा सकती हैं अगर आप ज़्यादा मिर्च खाते हैं तो आप का क्या होगा डाइजेशन डिस्टर्ब हो जाएगा आपकी एनस में जलन होगी इसमें दर्द हो सकता है और इस तरह की आपको समस्याय हो हो सकती हैं तो यदि आपको आधत है कि आप बहुत जाड़ा ना करने चाहिए अपनी आदतों में बदलाव करना चाहिए एक और दूसरी बात आपको याद रखनी है दोस्तों जो की बहुत जाधा देखी जाती है कि लोग प्रेसेंट वांप ठेशन्ट हैं उनकी आदत हो जाते है कि जब गुष जाते हैं तो बाहर पर इस ineffective करेंगे दोस्तों, यसा भिल कल भी नहीं करने वो है कि हाई फेट या तेल वाले पदार्द इस पेसलिए तेल वाले पदार्द जिसमें कि बाहर के जो दोस्तों खादे पदार्द होते हैं उसमें जो तेल यूज होता है उसमें एक ही कडाई में उसको बार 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 उसी में वो तलते रहते हैं इस तरह के तेल से क्या तेल वाली चीज़े ज्यादा फैड वाली चीज़े बिलकुल भी आपको नहीं खानी इनको प्लीज आप कीजिए चोथी एक चीज़े दोस्तों कि बैकरी के फूड आइटम प्रोडक्ट आजकल बहुत देखा जा रहा है कि एक फैशन सा बन गया है बैकरी प्रोडक्ट खाने का लोगों को इसकी आदत हो जाती है और एक बार आपको जड़ी आदत लग गई तो आपको वही चीज़े अच्छी लगेंगी जो आप उसे बार बार आपको खाने का दिल करने लगेगा फिर आप भूल जाते हैं कि आपका डाइजेशन के लिए चीज़ अच्छी है या न है तो पूरी तरीके से आपको बैकरी प्रोड़क्स को कुछ समय के लिए बंद कर देना चाहिए कि याद रखिए दोस्तों पत्ता गोवी कुछ सब्जियां होती है जैसे पत्ता गोवी फूल गोवी आलू सिम्ला मिर्च इन सब सब्सक्राइब करना चाहिए और खासकर कि म दोस्तों यह बहुत इंपोर्टेंट हो जाता है जब आपको पाइल की समassya हो गई है इसके लावा आप क्या कर सकते इसके लावा चाय काफी चाकलेट इन सब चीजों को आपको कम कर देना है क्योंकि यह जो एक जाधि है तो मैं आपको यह काऊंगा कि आप जो है या तो त फिर आप ले रहे हैं उसको तो उसकी मात्रा को कम कीजिए आप सिफ आदा कब चाय दिन बढ़ में एक बार पी सकते हैं इसके बाद दोस्तों कुछ गलत आदते जिहां जैसे की ज्यादा स्मोकिंग करने की आदत या फिर यदि आप ड्रिंक करते हैं अलकॉल यदि आप कंजर्फ करते हैं दोस्तों इससे भी क्या होगा आपका डाइजेशन बिगड़ेगा और अगेन वही समस्या आपको आईगी इस वेज़े से आपका टाइन टेबल काने का यह भी डिस्टाब हो सकती है इसलिए आपको जोस्तों एलकॉल और स्मोकिंग से दोर रहना है फिर आता है नेक्स अपना दोस्तों जंक फूट खाने की आदत आज कल यंग स्टर में मैं बहुत इस्पेसली देखता हूं कि जंक फूट खाने के वह लोग आदी हो गया है इतनी ज्यादा उनको से गयत हो जाती है क्योंकि उनको जंक फूट खाने की बहुत ज्यादा आदत लग जाती है यदि आपको भी पीज़ा बर्गर मेगी चाउमीन फास्ट फूट लेना पसंद है तो दोस्तों इसको तुरंत रोकिए क्योंकि यही एक चीज है कि जो आपके पाइस के लिए जिम कि अगर आप फिर भी लेना चाहते हैं तो आपको जब तक पाइस की समस्या है कुछ दिरों के लिए आपको नहीं लेना है और नौन वेज इसलिए आपको बंद रखना है क्योंकि दोस्तों यह हाट टू डाइजेस्ट वाले पदार्द होते हैं और इनको डाइजेस्ट करन आपको आसा मेहनत करनी पड़ती है इसको पचाने के लिए इसलिए आपको इसको करना है ताकि कि आपको कॉंस्टिपिशं ना रहे और पाइस की समस्यांना रहा है अब बात आती है कि आपको आखिर क्या इसक्टना चाहिए और कि आपके पाइस, फिसर, फिस्टुला और डाईजियसन की तकलीफों के लिए तोस्तो तो सबसे पहले एविच्छो कि आपको ध्यान देरा है वह यह है कि खाने के बाद आपको यह लेट है ना नहीं है कई यहीं लोग व्हेंस से लेट आते हैं खाना खाते हैं लोग को में तरंन्त लेट जाते हैं अईसा आपको बील्कुल नहीं करना है करुसट कम तो गूंटे दो गूंटे है वह है आपको सलाथ खाना है सलाथ को आप ले सकते हैं क्योंकि इसमें रिच मात्रा में फाइवर्स होते हैं थोड़ा समय फाइवर की त्योरी आपको बता देता हूं कि फाइवर याने कि आपके डाइजेशन को पचाने के लिए जो एक इंपोर्टेंट पार्ट होता है वह फीरशन को मिलने को आपको अच्छा है तो दोस्तों, डाइजेशन के लिए सबसे जरूरी फाइवर्स होते हैं, जो कि आपको सलाद में मिलते हैं, फ्रूट्स में मिलते हैं, और सभी तरह की सबजियों में मिलते हैं, आप पालक खा सकते हैं, आप मूली खा सकते हैं, गोबी खा सकते हैं, गाजार, मेथी, लोकी, और इ ना है इनको बोठी अपनी life style में तोसो जरूर से सम्भलिक आप कर लीज़े आप को एक बना लेना है अपनी life का की ये चीज़ें हमें करनी है आपको पाइल्स की समस्ट्राइब क्लिक्टों होता है यह यह आप तरह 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 के treatment लेते हैं आराम मिलता है अगें आप वही चीज़े अपनी लाइफस्टाइल में बदलाब नहीं करते हैं जिससे समस्या हमेशक लिए बनी हुई रहती है ये बार बार आपको परिशान करती है एक ओपरिशन, दो बार चार ओपरिशन दोस्तो इसका यह सलूशन नहीं है आपको lifestyle में बदलाव definitely करना होगा तभी आप इससे निजात पा सकते हैं दोस्तों इसके साथ ही साथ आपको क्या करना है आपको homeopathy treatment लेना है दोस्तों homeopathy की दवाईया है बहुत ही effective होती है पाइस के case में और इस बीमारी को जड़ से मिटाने के लिए homeopathy की दवाईया काफी क आरगर होती है मैंने हर डिशीज की उपर दोस्तों मैंने पाइल्स की उपर फिशर एसेटी इंडाइजेशन कब्ज और तरह तरह के डाइजेशन से संबंदित बिमारियों के लिए वीडियो अपलोड किये हुए हैं आप उन वीडियो को देख सकते हैं यदि आपने अभी सब्सक्राइब किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए बैल आइकन की बटन को भी प्रेस करती हैं लाइफ सेशन भी करते रहते हैं वहां आप अपने सवालों का जवाब हमसे कर सकते हैं जवाब पात सकते हैं दोस्तों मैं उसकी पूरी कोशिस करता हूँ कि सबको म लाइफ स्टाइल में बदलाव करके इसके साथ में आपको दोस्तों सैल्फ मेडिकेशन नहीं करना है आपको डॉक्टर से सला लेनी है होमियोपेटिक मेडिसेन बहुत इफेक्टिव होती है इस बीमारी को जोड़ से खत्म कर देती है आप मुझसे भी कंसल्ट कर सकते हैं और आशा करता हूँ कि वीडियो आपने पसंद आया होगा आपने इसको पसंद किया है और आपकी कोई कमेंट से कोई कोई है जो आप हमसे पूछना चाहते हैं आप नीचे कमेंट्स में पूछ सकते हैं दोस्तों इसी तरह मुझसे जुड़े रहने के लिए आपका बहुत-बह आपने अगने गतने इसको, और आपका लिएघा सलाओ एमीचे कर दे देग इसको बार नेदाने कोई फस्दी है कि दे वा गगेए नेकि अन्यवा हूँ